तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक सेक्टर के बारे में जो हमको short term में ज़बरदस्त रिटर्न बना के दे सकता है और इनफैक्ट कई सारी कंपनीज तो इस सेक्टर में ऑलरेडी काफ़ी तेज़ी से हमको भागती हुई देखने को मिल रही है। ये जो सेक्टर है डेफिनेटली short term में काफ़ी इसको बेनिफिट मिल रहा है। उसकी वजह है रशिया यूक्रेन के बीच वॉर। अब देखिए, रशिया यूक्रेन के बीच जो ये वॉर है काफ़ी लंबी खिंचती हुई नज़र आ रही है, जिसकी वजह से बेसिकली यहाँ पर सप्लाई डिसरप्ट होती हुई नज़र आ रही है। रशिया के ऊपर रशिया के ऊपर basically one of the major producer है रशिया, तो इसके ऊपर काफ़ी सारे यहाँ पर सैंक्शंस लग रहे हैं। इनफैक्ट न्यू सैंक्शंस भी यहाँ पर लगते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से सप्लाई चेन यहाँ पर डिसरप्ट हो रही है और Russia is one of the major producer of many commodities. उसमें दोस्तों एक कमोडिटी है और एक सेक्टर है जिसको फायदा मिल रहा है, वो है fertilizer सेक्टर। अब fertilizer सेक्टर में भी आप देखिए तो शॉर्टेज हमको देखने को मिल रही है और India one of the major importer है फर्टिलाइजर का। जो इंडिया की एग्री डिमांड है वो काफ़ी बड़ी है, तो इसलिए मेजर पार्ट यहाँ पर इंपोर्ट करता है इंडिया फर्टिलाइजर्स की हम यहाँ पर बात करें या फिर दूसरे एग्री कमोडिटीज़ हैं उनकी बात करें तो इस वॉर की वजह से बेसिकली यहाँ पर शॉर्टेज हो चुकी है fertilizer सेक्टर में। और ये जो है अपडेट आप देख पा रहे हैं, लेटेस्ट अपडेट है। तो यहाँ पर रशिया और यूक्रेन के बीच जो ये वॉर है इसकी वजह से जो इंपॉर्टेंट ग्रेन्स हैं वहाँ पर तो शॉर्टफॉल होता हुआ हमको देखने को मिल ही रहा है, साथ ही साथ फर्टिलाइजर्स में भी ये सिचुएशन हमको इमर्ज होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर इंपोर्ट सप्लाई डिसरप्ट हो रही है। और इंडिया ने इसी वजह से आप देखेंगे तो कनाडा के साथ, जॉर्डन के साथ और दूसरी कंट्रीज के साथ यहाँ पर जो है फर्टिलाइजर इंपोर्ट के लिए यहाँ पर कुछ एग्रीमेंट साइन किए हैं। और रिसेंटली गवर्नमेंट ने ये बोल दिया है कि जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं फर्टिलाइजर्स के, उन कंपनी को बोल दिया है कि आप अपना जो यूरिया का आउटपुट है या फिर दूसरी जो एग्री कमोडिटीज़ हैं उनका आप आउटपुट यहाँ पर बढ़ाइए, आपकी जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उससे ज़्यादा आपको यहाँ पर आउटपुट अपना जो है देना है basically to meet the shortfall, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी शॉर्टफॉल होता हुआ नजर आ रहा है। तो एक ये मेजर रीजन है दोस्तों जिसकी वजह से fertilizer सेक्टर में आप देखिए दीपक फर्टिलाइजर की बात करते हैं, जीएनएफसी की बात करते हैं या फिर आरसीएफ की बात करते हैं, तो ये स्टॉक काफ़ी तेज़ी से हमको भागते हुए देखने को मिले। लेकिन कुछ ऐसे stocks भी हैं जो अभी भी नहीं भागे हैं और यहाँ पर अच्छी खासी तेजी हमको आती हुई देखने को मिल सकती है। तो इस वीडियो में आपको मैं चार stocks बताने वाला हूँ। तो पहला स्टॉक है चंबल फर्टिलाइजर, दूसरा है दोस्तों यहाँ पर खेतान केमिकल, तीसरा है कोरोमंडल इंटरनेशनल और चौथा है एरीज एग्रो। तो ये चारों जो कंपनी है आप इनको स्क्रीनर पे जाके इनके नंबर्स देख सकते हैं। फंडामेंटली अच्छी कंपनीज नजर आ रही है, free cash flows company generate करिए और वर्चुअली डेट फ्री कंपनी से ज़्यादा डेट इन पे है नहीं, कंपनी के रिटर्न रेशियोज अच्छे हैं। ये आप जाके खुद आपके लिए होमवर्क है दोस्तों, यहाँ पर अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो इनके नंबर्स को आप खुद यहाँ पर एनालाइज कीजिए, मैंने ऑलरेडी कर लिए हैं। तो मैं आपको सीधा यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पर लेके चलूंगा जो कि मेन मेजर इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर अच्छे टेक्निकल सेटअप पे ये कंपनीज नजर आ रही हैं। देखिए चंबल फर्टिलाइजर की अगर यहाँ पर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर मैं नाम लिख देता हूँ क्योंकि कई जने बोलते हैं कि नाम नहीं दिखता है। तो सबसे पहले यहाँ पर है दोस्तों चंबल फर्टिलाइजर, ठीक है, चंबल फर्टिलाइजर का हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आप देखिए यहाँ पर जो पैटर्न है वो काफ़ी अच्छा बनता हुआ नजर आ रहा है।
तो यहाँ पर देखिए एक लंबा कंसोलिडेशन है और इस कंसोलिडेशन में अगर आप वॉल्यूम देखिए कितना ज़बरदस्त एक्यूमुलेशन इधर होता हुआ नजर आ रहा है। तो क्लियर कट वॉल्यूम बाइंग होती हुई नजर आ रही है और प्राइस भी अगर आप देखेंगे तो प्राइस भी हमको short term में ऊपर ही जाता हुआ देखने को नजर आ रहा है। तो in fact price volume action यहाँ पर क्लियर कट दर्शा रहा है कि यहाँ पर स्ट्रेंथ है, short term में पॉजिटिव स्ट्रेंथ में स्टॉक नजर आ रहा है। और कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो ये जो एक बेस है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होता हुआ हमको नजर आ रहा है। ये जो बेस था ऊपर शिफ्ट हुआ है, देन ये बेस ऊपर शिफ्ट हुआ है और नीचे वॉल्यूम के साथ यहाँ पर हमको बाइंग होती हुई नजर आ रही है। और एक मेजर अपने सप्लाई जोन पे आप कह सकते हैं कि या फिर रेजिस्टेंस पे जो है रेजिस्टेंस ले रहा है स्टॉक और आप देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है। तो जिस प्रकार के वॉल्यूम आ रहे हैं मुझे लगता है ये थोड़ा टाइम और कंसोलिडेट करेगा, उसके बाद आपको ये स्टॉक यहाँ से भागता हुआ देखने को मिल सकता है, यहाँ से ब्रेकआउट दिखाता हुआ नजर आ सकता है। तो पहला स्टॉक है दोस्तों यहाँ पर चंबल फर्टिलाइजर काफी अच्छा नजर आ रहा है। टेक्निकल सेटअप जो है 50 डे मूविंग एवरेज और 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर स्टॉक चल रहा है, तो स्ट्रेंथ भी यहाँ पर पॉजिटिव नजर आ रही है। सप्लाई जोन पे कंसोलिडेट कर रहा है, नीचे नहीं आ रहा है, इसका मतलब स्ट्रेंथ है, ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यह है पहला स्टॉक। दूसरा स्टॉक है दोस्तों यहाँ पर खेतान केमिकल, इसका भी मैं नाम यहाँ पर लिख देता हूँ। खेतान केमिकल की यहाँ पर हम बात करें, खेतान केमिकल एंड फर्टिलाइजर, तो इसका जो स्टॉक है उसमें भी आप देखिए यहाँ पर दोस्तों जो पैटर्न है वो काफी अच्छा नजर आ रहा है। ठीक है, पहले आप देखिए ये जो कंसोलिडेशन जोन था, इस कंसोलिडेशन जोन का ब्रेकआउट हुआ, अब ये कंसोलिडेशन जोन पे आ चुका है। इसमें नीचे अगर आप देखें तो यहाँ पर नीचे आपको वॉल्यूम के क्लियर कर क्लियर इंडिकेशन दिख जाएंगे। एंड यहाँ पर आप देखेंगे तो ऊपर जो है एक वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्शन होता हुआ हमको नजर आ रहा है। पहले अगर आप देखें तो ये जो है एक पैटर्न ये था, ठीक है, फिर यहाँ पर आप देखिए, फिर ये और कप एंड हैंडल पैटर्न बनता हुआ आ रहा है शॉर्ट फ्रेम में। ये जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है कप, ये है हैंडल और नीचे वॉल्यूम, और इस हैंडल का यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। ये जो एक रेजिस्टेंस है यहाँ पर ब्रेकआउट हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। ये अच्छा रेजिस्टेंस है और यहाँ पर वॉल्यूम जो है यहाँ पर आप कह सकते हैं कि वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन भी होता हुआ नजर आ रहा है। पहले काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी थी, फिर थोड़ी कम वॉलेटिलिटी हुई, अब थोड़ी बहुत ही वॉलेटिलिटी यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है और नीचे वॉल्यूम के साथ बाइंग है। तो ये स्टॉक भी दोस्तों काफी अच्छा टेक्निकल सेटअप पे नजर आ रहा है, तो आप इसको करंट मार्केट प्राइस पे बाय कर सकते हैं। अपने शॉर्ट, अपने जो short term है दोस्तों स्टॉप लॉस लगाना मत भूलिएगा। स्टॉप लॉस यहाँ पर अपने हिसाब से आप 5 से 7% से 10% तक का यहाँ पर आप लगा सकते हैं। बाकी अपसाइड काफी ज्यादा है और इस बार के क्वार्टर फोर के नंबर्स भी अच्छे आते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि डिमांड काफ़ी ज़बरदस्त है और यहाँ पर जो सप्लाई जो है डिसरप्ट हुई है उसकी वजह से यहाँ पर मार्जिन्स भी हमको इंक्रीमेंट होते हुए देखने को मिल सकते हैं, वॉल्यूम्स भी बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो ये है दूसरा। तीसरा है यहाँ पर एक और शानदार कंपनी fertilizer सेक्टर की कोरोमंडल इंटरनेशनल। कोरोमंडल इंटरनेशनल की बात करें तो काफ़ी लंबा एक कंसोलिडेशन हो चुका है और इस कंसोलिडेशन में मुझे यहाँ पर दोस्तों क्लियर कट दिख रहा है कि यहाँ पर अच्छी खासी वॉल्यूम की हमको टावर्स देखने को मिल रहे हैं। आप देखिए यहाँ पर बाइंग वॉल्यूम्स क्लियरली नजर आ रहे हैं। 200 day moving average, 50 day moving average के स्टॉक ऊपर चल रहा है, तो स्ट्रेंथ यहाँ पर नजर आ रही है। और अगर आप देखें तो यहाँ पर भी आप देखिए जो है ये जो एक कंसोलिडेशन था, ठीक है। उसके बाद ये स्टॉक ब्रेकआउट हुआ इसका, फिर नीचे आया वापस से और नी, नीचे आने के बाद एक अगेन यहाँ पर कंसोलिडेट करा है अपने सप्लाई जोन पे, तो एक अच्छी खासी सप्लाई है इधर। सप्लाई के टाइम पे यहाँ पर वॉल्यूम आ रहा है, तो यहाँ पर सप्लाई जो है ओवरहेड रेजिस्टेंस जो है यहाँ पर कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है। बार बार ये आप देखिएगा तो यहाँ पर सप्लाई को ये हिट कर रहा है, तो यहाँ पर सप्लाई शॉर्टेज हो रही है और यहाँ पर डिमांड जनरेट हो रही है, तो मेरे ख्याल से यहाँ से ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। टेक्निकल सेटअप काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है कोरोमंडल इंटरनेशनल में भी। फोर्थ है दोस्तों यहाँ पर एरीज एग्रो। एरीज एग्रो की बात करें तो एरीज एग्रो भी दोस्तों यहाँ पर जो है यूरिया कम, जो है कंपनी यहाँ पर प्रोड्यूस करती है, फर्टिलाइजर यहाँ पर जो एग्रो फर्टिलाइजर्स है उनको प्रोड्यूस करती है। इसमें भी टेक्निकल सेटअप अच्छा नजर आ रहा है। नीचे आप वॉल्यूम देखिए दोस्तों, क्या गजब का वॉल्यूम, काफी लंबा कंसोलिडेशन, काफी जबरदस्त वॉल्यूम है नीचे। और यहाँ पर भी एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँ तो देखिए ये जो है एक, एक और कप एंड हैंडल पैटर्न बनता हुआ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो है पहले ये बेस था, फिर बेस ऊपर शिफ्ट हुआ और यहाँ पर वॉलेटिलिटी धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। तो ये पैटर्न दोस्तों काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है और नीचे वॉल्यूम के साथ बाइंग हो रही है। तो ये स्टॉक पे आप डेफिनेटली नजर रख सकते हैं। आपको इन चारों में से जो भी स्टॉक अच्छा लगता है आप उसमें पोजीशन बना सकते हैं। चारों का ही टेक्निकल सेटअप मजबूत है। अब अगर आप मुझसे पूछेंगे कौन सा सेटअप सबसे मजबूत है तो मेरे ख्याल से एरीज एग्रो यहाँ पर काफ़ी मजबूत नजर आ रहा है। साथ ही साथ खेतान केमिकल यहाँ पर काफ़ी मजबूत नजर आ रहा है। उसके बाद चंबल फर्टिलाइजर और लास्ट में है कोरोमंडल। तो इस जो है सीक्वेंस में आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। एक बार अपनी रिसर्च और स्टडी भी ज़रूर कीजिएगा ताकि दोस्तों आप अपनी पोजीशन को यहाँ पर अपने कन्विक्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर बिल्ड कर पाएँ, क्योंकि जब मैं बोलूँगा आप पोजीशन यहाँ पर देख लेंगे तो नीचे गिर गया स्टॉक, तो फिर आप यहाँ पर वापस से थोड़े से यहाँ पर घबरा जाएंगे। लेकिन आपको थोड़ा वेट करना चाहिए क्योंकि fertilizer stocks में भी स्ट्रेंथ बनी हुई है, बाइंग यहाँ पर हो रही है, तो एक डिमांड यहाँ पर हमको इन stocks में इस सेगमेंट में आती हुई देखने को मिली है। तो ये है दोस्तों चार stocks और क्या यहाँ पर रैशनल है, क्या ट्रिगर्स है, वो मैंने आपके साथ साझा किए हैं। तो ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर कोई भी क्वेश्चन डाउट्स हैं आपके कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं, क्या थॉट्स हैं आपके वो भी जरूर शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.